हेलो फ्रेंड्स, Ignou के उन स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इम्पॉर्टेंट नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है जिन्होंने अभी-अभी Ignou से कोई भी डिप्लोमा, डिग्री या फिर सर्टिफिकेट कोर्स को कंप्लीट किया है। आपको पता होगा जब भी आप कोई भी कोर्स कंप्लीट करते हो तो आपके घर पर एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट भेज दिया जाता है, एज वेल एज आपकी जो मार्कशीट होती है वो भी आपके घर पर बाय पोस्ट भेज दी जाती है। बट आपकी जो ओरिजिनल डिग्री होती है उसको रख लिया जाता है Convocation के लिए। जब भी Ignou की Convocation होती है एक पर्टिकुलर वेन्यू डिसाइड किया जाता है और वहाँ पर आपको बुलाकर आपकी जो डिग्री होती है वो आपको दी जाती है। इसी के लिए हर स्टूडेंट को खुद को रजिस्टर करना पड़ता है। Registration करना कंपलसरी होता है अगर आप Convocation अटेंड करना चाहते हो या फिर नहीं भी चाहते, आपको रजिस्टर करना ही पड़ेगा क्योंकि उसके बिना आपको आपकी डिग्री नहीं मिलेगी। सो, उसी के लिए नोटिफिकेशन आया है। Ignou ने अपना पोर्टल भी रिलीज़ कर दिया है जिस पर जाकर आप खुद को रजिस्टर करोगे। सो, चलिए चलते हैं उसी पोर्टल के ऊपर और देख लेते हैं क्या कहा गया है। सबसे पहले आप जब जाओगे उस पोर्टल के ऊपर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आपने जस्ट उसके ऊपर क्लिक करना है और आप वहां पर पहुंच जाओगे। क्या लिखा गया है, सबसे पहले हमें कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं जिसमें कहा गया है कि आपकी जो 35th convocation है वो अप्रैल या फिर मार्च में 2022 में कंडक्ट करवाई जा सकती है। और आपको अगर इस Convocation के साथ रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए कि कब हो रही है तो आप रेगुलरली साइट को विजिट करते रहिएगा। अदरवाइज़ अगर आप इसी चैनल से कनेक्टेड हैं तो आपको हर अपडेट दे दी जाएगी। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो क्योंकि आपको हर अपडेट सबसे पहले दे दी जाती है। उसके बाद कहा गया है कि जिन स्टूडेंट्स ने अपनी किसी भी प्रोग्राम को कंप्लीट किया है दिसंबर 2020 में, यानी कि अगर आप दिसंबर 2020 में पास कर गए थे तो भी आपको खुद को रजिस्टर करना पड़ेगा। और अगर आपने जून 2021 के टर्म एंड एग्जामिनेशन में पार्ट लिया था, आपने एग्ज़ाम दिए थे और आप पास कर गए हो, आपके पास आपकी मार्कशीट आ गई है, तो भी आप एलिजिबल हो खुद को रजिस्टर करने के लिए। Convocation जो है वो वर्चुअल मोड में भी हो सकती है और कन्वेंशनल मोड में भी करवाई जा सकती है। वर्चुअल मोड क्या होता है, बस आपको गूगल मीट या किसी भी और वर्चुअल तरीके से Convocation कंडक्ट करवा दी जाती है, जैसे कि लास्ट टाइम करवाई गई थी ड्यू टू कोरोना। और इस साल भी अभी तक डिसाइडेड नहीं है कि कन्वेंशनल मोड में होगी या फिर वर्चुअल मोड में होगी।
कन्वेंशनल मोड में क्या होता है, आपके जो रीजनल डायरेक्टर होते हैं वो आपको इनवाइट करते हैं, एक पर्टिकुलर वेन्यू डिसाइड किया जाता है, वहाँ पर आपको आपकी डिग्री जो होती है वो दे दी जाती है। अगर बात करें कि वर्चुअल मोड में कैसी होती है तो वो आप प्रीवियस जो Convocation हुई थी वो भी आप देख सकते हो, यूट्यूब पर अवेलेबल होगी। उसके बाद बात कर लेते हैं कि अगर आप उस Convocation को अटेंड ही नहीं करना चाहते तो, तो क्या होता है, बस आपने रजिस्टर करते टाइम लिख देना है कि हम Convocation अटेंड नहीं करना चाहते हैं, तो आपको अटेंड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपकी जो डिग्री है घर आपके भेज दी जाएगी बाय पोस्ट। और आपने अपना एड्रेस ज़रूर सही लिखना है खुद को रजिस्टर करते टाइम। उसके बाद कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं स्टूडेंट्स के लिए कि आपने जो भी आपको एक नीचे पोर्टल दिया गया है वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। आपने खुद को ऑनलाइन रजिस्टर करना है 35th convocation के लिए और आपने जो फ़ी पे करनी है, फ़ी भी पे करनी पड़ेगी आपको, वो भी आपने ऑनलाइन मोड के थ्रू ही पे करनी है। अगर आपने पीएचडी, एमफिल या कोई मास्टर डिग्री, बैचलर डिग्री की है, कोई पीजी डिप्लोमा किया है या फिर कोई भी डिप्लोमा प्रोग्राम किया है तो आपको छः सौ रुपये देने पड़ेंगे खुद को रजिस्टर करने के लिए। और अगर आपने कोई सर्टिफिकेट का कोर्स किया है तो उसके लिए आपको दो सौ रुपये देने पड़ेंगे खुद को रजिस्टर करने के लिए। और आप कोई भी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, किसी भी तरीके से नेट बैंकिंग से अपनी जो ये फ़ी है उसको पे कर सकते हो। अगर आपको अपनी एक्नॉलेजमेंट स्लिप चाहिए तो उसके लिए भी लिखा गया है कि क्लिक here, आप यहाँ पर आकर अपनी एक्नॉलेजमेंट स्लिप ले सकते हो। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप इस ईमेल के ऊपर उनको ईमेल कर सकते हो जो कि यहाँ पर दी गई है। आप कांटेक्ट भी कर सकते हो, डायरेक्ट कॉल भी कर सकते हो। M B A, M C A, M com और बाकी के कोर्सेज जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो, इनके लिए एक सेपरेट बात स्पेशल मेंशन की गई है कि उन्हें भी सिक्स हंड्रेड रुपी ही पे करने हैं, बट उन्हें एक्स्ट्रा अगर सर्टिफिकेट वो चाहते हैं तो उसके लिए उन्हें सिक्स हंड्रेड एक्स्ट्रा पे करने होंगे। उसके बाद आप डिक्लेरेशन देख सकते हो। आपने खुद को रजिस्टर करने के लिए डिक्लेरेशन के ऊपर क्लिक कर देना है और I agree and proceed के ऊपर क्लिक कर देना है। बाद आप एक नए पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर अगर आपने खुद को पहले रजिस्टर नहीं किया है तो आप न्यू स्टूडेंट Registration के ऊपर क्लिक कर दोगे। उसके बाद आप एक नेक्स्ट पेज पर चले जाओगे। यहाँ पर आपने अपना इनरोलमेंट सिंपली फिल कर देना है। जब आप अपना इनरोलमेंट फिल कर दोगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस जो है वो खुल जाएगा। यहाँ पर आपने आपका नाम आपको मिल जाएगा। आपने बस ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर और अपना पासवर्ड जो है उसको सेट कर देना है और फॉर्म को सबमिट कर देना है। आप खुद को रजिस्टर कर लोगे इसी तरीके से Convocation के लिए। Convocation जब भी होगी आपको इसी चैनल पर बता दिया जाएगा। कोई भी रिलेटेड इसके साथ नोटिफिकेशन आता है वो भी आपको इस चैनल पर बता दिया जाएगा। Thank you so much for watching.